सो हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस LAPTOP को -M.2 वाला एक SSD UPGRADE करेंगे। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। पहले तो हम तो LAPTOP को खोलना शुरू कर चुके हैं। तो इस LAPTOP को खोलेंगे, खोलने के बाद इस इसका अंदर जो SSD स्लॉट दिया हुआ है, हमने इसे SSD से नहीं परचेस किया, हमने एक्स्ट्रा SSD खरीद के लगाना है, वो भी -M.2 वाला। और इसके अंदर एक HDD है जो कि विंडोज़ 10 के साथ आता है, वो बहुत ही स्लो चल रहा था, तो हमने सोचा एक SSD डलवा दे क्योंकि स्पीड में थोड़ा बहुत अच्छा परफॉर्मेंस मिलने वाला है। तो इसके लिए हम इस LAPTOP में SSD इंस्टॉल करेंगे। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। दोस्तों हम पहले बता देते हैं कि इस LAPTOP में हमारा जो है जो PCI जो SSD स्लॉट है वो है, आप चाहे तो NVMe -M.2 लगा सकते हैं। हमने साटा SSD इधर नहीं यूज़ किया है, मतलब कि साटा SSD यूज़ चाहे तो कर सकते थे, बट उसको इसके लिए HDD बात देना पड़ता और हमारे इधर पीछे स्लॉट है तो हम यही यूज़ करेंगे।
तो हमारे सारा।
सारा स्क्रू को खोलने के बाद हम इस LAPTOP का जो बैक कवर है उसके पकड़ के खींचेंगे आराम से, क्योंकि ये टूट ना जाए। तो धीरे धीरे से साइड से हम इसको बाहर निकालेंगे। और इसके बाद जो हम देख सकते हैं कि साइड में एक SSD -M.2 वाला स्लॉट है, NVMe भी आप लगा सकते हैं, एक ही बात है, अब चाहे तो कोई भी लगा सकता है। हमने -M.2 लगा, लगा लिया क्योंकि हमारा NVMe का बजट नहीं है, तो जो भी हो वो स्पीड में थोड़ा बहुत उधर उधर अंतर है और मनी में भी इधर उधर थोड़ा थोड़ा बहुत अंतर है। तो हमने इधर -M.2 वाला एक SSD लगा दिया, वो भी आराम से, कोई भी इधर आपको और पार्ट्स खोलने की ज़रूरत नहीं है, बस लगाओ और एक स्क्रू मारो, बस काम ख़त्म। और LAPTOP को जो फिर से ढक्कन है वो लगा दो और स्क्रू टाइट कर दो, बस। अब इसको जो क्या आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो विंडोज़ है वो विंडोज़ जब टोटल जो सेटअप है वो SSD में देना पड़ेगा, मतलब कि S D HDD से आपको ट्रांसफ़र करके SSD पे लाना है। बस आपका कदम ख़त्म हो चुका है। और LAPTOP का जो परफॉर्मेंस है दोस्तों क्या बताऊँ, बहुत ही अच्छा चलने वाला है। आप अगर LAPTOP के SSD बार SSD UPGRADE करना चाहते हैं, मैं रिकमेंडेशन करूँगा कि जल्दी से जल्दी कर ले, क्योंकि SSD एक बहुत ही अच्छा आ, क्या कहते हैं पीसी पार्ट्स है जो कि आपको लेना चाहिए। तो देखिए, तो हम तो इधर परफॉर्मेंस तो टेस्ट नहीं करेंगे, बस SSD UPGRADE करना था तो कर दिया। और स्क्रू स्क्रू लगा के एकदम सेटअप वेटअप करना है। तो स्क्रू इधर हमने अभी टोटली नहीं लगाया क्योंकि एक बार टेस्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि LAPTOP ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि PCI में बहुत PCI स्लॉट में बहुत सारा प्रॉब्लम होता है कि आप ठीक से नहीं लगाओ तो डिस्प्ले नहीं आता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।